मनोहर एक गरीब किसान था। वो अपने खेत में मौसम की सब्जियां उगाता था। उनके गांव में एक बड़ा ही रईस ठेकेदार था, जो सभी किसानों से उनकी फसल खरीद कर बाजार में ऊंचे दामों पर बेचा करता था। लेकिन वो किसानों को उनकी मेहनत के अच्छे पैसे नहीं देता था। मनोहर भी ठेकेदार की इस बात से बहुत परेशान रहता था। सुनिए जी, आप इस बार ठेकेदार को अपनी फसल मत बेचना। इससे अच्छा तो आप खुद ही बाजार में जाकर अपनी फसल को बेच आना।
चाहता तो मैं भी यही हूं भाग्यवान, लेकिन मैं चाह कर भी ऐसा नहीं कर सकता। जानती तो हो तुम उस ठेकेदार को, गांव के किसी भी किसान को खुद सब्जी बेचने देना तो दूर, किसी दूसरे ठेकेदार को भी सब्जी बेचने नहीं देता। याद है ना, सुरेश ने जब अपना सब्जी का ठेला लगाया था तो अपने आदमियों को भेजकर ठेकेदार ने उसका ठेला ही तोड़वा दिया था। ऊपर से उसके खेत में आग भी लगवा दी थी। ये सब जानने के बाद भी मुझमें तो ठेकेदार से पंगा लेने की हिम्मत नहीं है।
लेकिन आखिर हम कब तक इसी तरह डर कर जीते रहेंगे? जितने पैसे वो ठेकेदार हमें फसल के देता है, उतने पैसे में तो हमारा दो वक्त का खाना भी ठीक से नहीं हो पाता। अगर ऐसा ही चलता रहा तो थोड़े दिनों में हमें एक वक्त का खाना भी नसीब होना बंद हो जाएगा।
चिंता मत करो गंगा, मैं इस बार ठेकेदार जी से पैसों के बारे में बात करता हूँ।
अगली सुबह मनोहर अपने खेत में काम करना चाहता है तो ठेकेदार साहब उसके पास आते हैं।
अरे भाई मनोहर, इस बार कौन सी फसल उगाई है तूने? इस बार मैंने शलगम उगाई है ठेकेदार साहब, बड़े ही मीठे शलगम है। अरे अरे, तूने क्या उगा लिया? आजकल कौन बाजार में शलगम खरीदता है? कुछ उगाना ही था तो आलू या मटर वगैरह उगा लेता। बाजार में इन सब्जियों का दाम कम से कम अच्छा मिल जाता है। शलगम बेचकर तो मैं कुछ भी पैसे नहीं कमा पाऊंगा। ऐसा है तो आप इस बार इस फसल को मत खरीदिए, मैं खुद ही बाजार जाकर इस फसल को बेच दूंगा। अरे नहीं नहीं, मेरे रहते तुझे कष्ट लेने की जरूरत नहीं है। तुम्हारे लिए मैं थोड़े कम दाम पर भी शलगम बेच लूंगा। तुम कल आकर सारी शलगम दे जाना, मैं तुम्हें शलगम पर पांच रुपए किलो का हिसाब दे दूंगा। पांच रुपए? ये तो बहुत कम है ठेकेदार साहब, इतने पैसों में तो मेरी लागत भी नहीं निकलेगी। कम से कम मुझे पंद्रह रुपए एक किलो शलगम पर तो दे दीजिए। क्या कहा, पंद्रह रुपए? अरे जरा औकात में रहकर बात करो मनोहर। इस शलगम के कोई भी ठेकेदार तुम्हें छह या सात रुपए से ज्यादा नहीं देगा। कहा इस शलगम को लेकर ठेकेदारों के पास भटकोगे? मैं तो कहता हूं मुझे ही बेच दो।
माफ करना ठेकेदार साहब, इस शलगम को इतने सस्ते दाम में बेचने से अच्छा है कि मैं इसे मुफ्त में ही लोगों को बांट दूं। कम से कम लोगों की मुझे दुआएं तो मिलेंगी। अच्छा, अगर ऐसी बात है तो फिर अब तू लोगों की दुआएं ही ले ले, क्योंकि अगर तुम मुझे शलगम नहीं बेच सकते तो मैं तुझे किसी और को भी शलगम नहीं बेचने दूंगा। अब तू देख कैसे इस बार तेरी पूरी फसल बर्बाद होगी। एक रुपया भी नहीं कमाने दूंगा मैं तुझे।
ठेकेदार मनोहर को धमकी देकर चला जाता है। मनोहर हिम्मत करके अगले दिन अपने शलगम लेकर शहर के दूसरे ठेकेदारों के पास बेचने जाता है।
देखो भाई मनोहर, खरीदने को तो मैं तुम्हारी सारी फसल खरीद लूं, लेकिन तुम्हारे गांव के ठेकेदार ने मुझे तुमसे फसल खरीदने को मना कर दिया है। अब तुम्हारे चक्कर में मैं ठेकेदार से अपने इतने पुराने रिश्ते खराब नहीं कर सकता। इसीलिए अच्छा यही होगा कि तुम इन शलगमों को लेकर यहाँ से चले जाओ।
रामलाल बहुत से ठेकेदारों के पास अपनी सारी फसल बेचने की कोशिश करता है, लेकिन उसके गांव के ठेकेदार की वजह से कोई भी ठेकेदार उससे उसकी फसल नहीं खरीदता। कोई बात नहीं जी, अगर किसी को हमसे फसल नहीं खरीदनी तो मत खरीदने दीजिए। आप ये फसल बाजार में बेचने निकल जाइए। हाँ, जानती हूँ कि फसल बहुत ज़्यादा है, लेकिन धीरे धीरे करके बेचेंगे तो ये फसल कुछ दिन में बिक ही जाएगी।
ठीक ही कह रही हो भाग्यवान, मैं कल सुबह शलगम ले जाकर बाजार में बेचने चला जाऊंगा।
मनोहर अगले दिन एक ठेले पर शलगम रखकर बाजार में बेचने निकल पड़ता है। आपकी ये शलगम तो बहुत ही ताज़ा लग रही है। ऐसा लग रहा है जैसे अभी-अभी आपने इन्हें खेत से तोड़ा हो।
आपने बिल्कुल ठीक पहचाना है बहन जी, ये मेरी खेत के ताज़ी शलगम है। इनका स्वाद भी एकदम मीठा है। बताइए, आपको कितने किलो तौल दूं?
मेरे पति को शलगम बहुत पसंद है, तो आप मेरे लिए दो किलो तोल दीजिए। मनोहर ग्राहक के लिए दो किलो शलगम तोल देता है। तभी बाजार से गुजरते हुए ठेकेदार की नज़र मनोहर पर पड़ती है।
अच्छा, तो ये यहाँ बाजार में शलगम बेच रहा है। इसको क्या लगता है मैं इतनी आसानी से बाजार में इसे शलगम बेचने दूंगा? है? मुझसे पंगा लेकर इसने ठीक नहीं किया है। इसकी इस करनी का तो मैं इसे ऐसा सबक सिखाऊंगा कि ये जिंदगी भर भूल नहीं पाएगा।
वहां से जाने के बाद ठेकेदार अपने कुछ आदमियों को मनोहर को डराने धमकाने के लिए उसके पास भेजता है।
देख मनोहर, अभी भी मौका है, अगर अपनी भलाई चाहता है तो ये शलगम तू ठेकेदार साहब को बेच दे।
भैया, मैं तो ये सारी शलगम ठेकेदार साहब को ही बेचना चाहता था, लेकिन वो मुझे शलगम के इतने कम पैसे दे रहे थे कि मैं चाह कर भी उन्हें इसे नहीं बेच सकता। देखो बच्चों, तू या तो इस फसल को ठेकेदार साहब को बेच दे या हम तुझे किसी लायक नहीं छोड़ेंगे। जो तुझे थोड़े बहुत पैसे मिलने होंगे ना, वो भी तुझे नहीं मिलेंगे। देखो तुम दोनों चले जाओ यहाँ से, मैंने एक बार कहा ना, मैं अपनी फसल नहीं बेचना चाहता। ठीक है, तो अब जो भी होगा उसका जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ तू ही होगा।
दोनों गुंडे अपने अपने हाथ में मोटे लकड़ी के डंडे लेकर मनोहर के ठेले को तोड़ देते हैं और उसके ठेले पर रखी सारी शलगम पूरे रोड पर बिखर जाती है।
ये तुम क्या कर रहे हो भैया? क्यों गरीब की रोजी रोटी पर लात मार रहे हो? याद रखो, तुम जैसा आज हमारे साथ कर रहे हो उसका फल तुम्हें भोगना ही पड़ेगा। ऊपर वाला सब देख रहा है। अपना ये फालतू का ज्ञान किसी और को दियो। चल बिरजू, चलते हैं यहाँ से।
मनोहर का पूरा ठेला बर्बाद करके ठेकेदार के आदमी वहां से चले जाते हैं। मनोहर रोता हुआ अपने घर पहुंचता है और अपनी पत्नी को सारी बात बताता है।
इस ठेकेदार की दादागिरी तो बढ़ती ही जा रही है। ना तो खुद हमें पैसे देता है, ना हमें दो पैसे कमाने देता है। आप कल से गांव में शलगम बेचने जाना ही मत, शलगम लेकर शहर चले जाना, वहां तो ठेकेदार नहीं आ पाएगा।
अगले दिन मनोहर जैसे ही शलगम तोड़ने के लिए खेत में जाता है तो देखता है कि उसके खेत में उगी शलगम की पूरी फसल बुरी तरह जलकर बर्बाद हो चुकी है। अपने खेत की ऐसी हालत देखकर मनोहर अपना माथा पकड़ लेता है।
हे भगवान, ये मेरे खेत को क्या हो गया? ये सब उस ठेकेदार का ही किया धरा है। मैं अच्छे से जानता हूँ कि ये सब उसी ने करवाया है। एक तो पहले से ही हमारे घर में खाने को अनाज नहीं बचा, ऊपर से सारी फसल को भी ठेकेदार ने बर्बाद कर दिया। अब तू ही बता भगवान, मैं कैसे अपने घर का खर्च चलाऊंगा, कैसे अपनी पत्नी का पेट भरूंगा?
मनोहर परेशान होकर वहां बैठा ही होता है कि तभी उसके पास फटे पुराने कपड़े पहना हुआ एक छोटा सा बच्चा आता है।
अंकल, अंकल, मुझे बहुत भूख लगी है, मुझे कुछ खाने को दो ना, मैंने दो दिनों से कुछ भी नहीं खाया है। बेटा, मेरे पास तुम्हें देने के लिए खाना तो नहीं है, लेकिन मेरी जेब में ये पंद्रह रुपए बचे हैं, तुम ये ले जाओ, इसी से कुछ खरीद कर खा लेना। आपका बहुत बहुत शुक्रिया अंकल, आपने मुझे पैसे देकर मेरी मदद की, इसलिए मैं भी आपकी कुछ मदद करना चाहता हूँ। मेरे पास आपको देने के लिए कुछ और तो नहीं है, लेकिन ये शलगम है, आप इस शलगम को अपने पास रख लीजिए, ये शलगम आपकी सारी मुश्किलों को हल कर देगी।
वो बच्चा मनोहर को शलगम देकर वहां से चला जाता है। तभी उस बच्चे के वहां से जाते ही वो शलगम मनोहर के हाथ से उछलकर नीचे गिर जाती है। तुमने मुझे इतनी कसकर पकड़ा था कि मेरा तो दम ही घुट गया।
अरे ये आवाज़ कहाँ से आ रही है? कौन है यहाँ पर?
अरे मैं हूँ जादुई शलगम, इधर तो देखो।
अरे ये कैसी शलगम है जो मुझसे बात कर रही है?
अरे मैंने बताया तो कि मैं एक जादुई शलगम हूँ। मैं अपने जादू से तुमसे बात भी कर सकती हूँ और तुम्हारी मदद भी कर सकती हूँ। वो बच्चा जो तुम्हें मुझे देकर गया वो परीलोक का राजकुमार है। उन्होंने तुम्हें मुसीबत में देखा तो वो तुम्हारी मदद करने के लिए तुम्हें परखने आए थे। जब तुम्हारे पास खुद के खाने के भी पैसे नहीं थे तो तुमने उस बच्चे को भूखा देखकर अपनी जेब के सारे पैसे उसे दे दिए। तुम्हारी इसी नेक दिली को देखकर वो मुझे तुम्हारे पास छोड़ गए। मैं जानती हूँ कि ठेकेदार की वजह से तुम्हें बहुत नुकसान हो गया है, लेकिन अब मैं तुम्हें नुकसान में नहीं रहने दूंगी।
लेकिन वो कैसे?
वो तो बस अब तुम देखते जाओ। जादुई शलगम अपने हाथों को हवा में घुमाती है तो देखते ही देखते मनोहर का जला हुआ खेत फिर से हरी भरी शलगम की फसल में लहलहा उठता है।
ये तो चमत्कार हो गया। लेकिन जादुई शलगम, अगर ठेकेदार ने अपने आदमी भेजकर फिर से मेरे खेतों को जलवा दिया तो मैं क्या करूँगा?
तुम उसकी चिंता बिल्कुल भी मत करो मनोहर, तुम्हारा खेत अब कोई मामूली खेत नहीं बचा। इसे मैंने अपने जादू से उगाया है। इसमें उगी हुई शलगम की फसल को कभी कोई बर्बाद नहीं कर सकता और ना ही ये फसल कभी खत्म होगी। तुम इसमें से जितनी शलगम तोड़ोगे उसी समय तुम्हारे खेत में उतनी ही नई शलगम उग जाएगी।
जादुई शलगम, तुमने मेरी मदद करके मुझ पर बहुत बड़ा एहसान किया है, लेकिन इस गाँव के ठेकेदार की वजह से सभी किसान बहुत परेशान हैं। क्या तुम मेरे साथ साथ गाँव के सभी किसानों की भी मदद कर सकती हो?
हाँ बिल्कुल, मैं सबकी मदद कर सकती हूँ, लेकिन सबकी मदद करने के लिए मुझे कोई और ही तरीका अपनाना होगा, क्योंकि जब तक इस ठेकेदार को अक्ल नहीं लग जाएगी तब तक मुझे शांति नहीं मिलेगी। तुमने जैसा कहा है वैसा ही होगा। आज के बाद ठेकेदार किसी को परेशान नहीं करेगा, लेकिन उसके लिए पहले मुझे अच्छे से उसे सबक सिखाना होगा। जादुई शलगम हवा में उड़ती हुई ठेकेदार के पास पहुंचती है और बहुत बुरी तरह से लकड़ी के मोटे डंडे से उसकी पिटाई करवाती है। डंडे से पीटने की वजह से ठेकेदार के शरीर पर गहरे नीले रंग के नील पड़ जाते हैं। वो दर्द के मारे जोर जोर से चिल्लाने लगता है।
अरे छोड़ दो, मैं वादा करता हूँ कि आज के बाद किसी किसान को परेशान नहीं करूँगा।
तुम किसी किसान को परेशान करने के लायक रहोगे तब तो किसी को परेशान कर पाओगे ना। अगर आज के बाद मुझे तुम्हारे बारे में कुछ भी ऐसा पता लगा तो तुम्हारा इससे भी बुरा हाल होगा। जादुई शलगम उस ठेकेदार को बड़ा अच्छा सबक सिखाती है। उस दिन के बाद वो ठेकेदार कभी भी किसी किसान के साथ ऐसा नहीं करता, बल्कि अब वो फसल खरीदने का काम ही बंद कर देता है और सभी किसान खुशी-खुशी बाजार में जाकर अपनी फसलों को अच्छे दाम पे बेचते हैं। महेश एक गरीब किसान था। वो अपने पत्नी के साथ एक छोटे से घर में रहता था। उसका अपना एक चीकू का खेत था। वो अपने खेत में उगे चीकुओं को बाजार में बेचकर थोड़े बहुत पैसे कमाता था।
रजनी, तुम जल्दी से मेरे लिए कुछ रोटियाँ बाँध दो, नहीं तो मुझे बाज़ार पहुँचने में बहुत देर हो जाएगी।
बस अभी लाई जी। रजनी महेश के लिए कुछ रोटियाँ और एक डब्बे में थोड़ी सी सब्जी रख देती है। महेश खाना लेकर बाजार की ओर चीकू बेचने निकल जाता है।
चीकू ले लो चीकू, ताजे ताजे मीठे मीठे चीकू ले लो।
चीकू देखने में तो बड़े ही ताजा लग रहे हैं, लेकिन खाने में मीठे हैं भी या नहीं?
अरे बहन जी, मेरे खेत के चीकू हैं, बिल्कुल ताजे और मीठे। आप चाहो तो मैं एक चीकू काट कर दिखा सकता हूँ।
हाँ हाँ बिल्कुल भैया, जब तक मैं ये चीकू खाकर नहीं देखूँगी तब तक मुझे आपकी बात पर भरोसा नहीं होगा। हाँ, मेरे पति कहते हैं कि भाग्यवान जो कुछ भी लेना परख कर लेना।
हाँ हाँ बिल्कुल बहन जी, बिल्कुल ठीक कहते हैं आपके पति। ये लीजिए, ये चीकू खा कर देखिए।
महेश उस औरत को चीकू खाने के लिए देता है तो उस औरत को वो चीकू बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। वाह भैया, ये चीकू तो सचमुच बहुत ही स्वादिष्ट है। आप मेरे लिए दो किलो पैक कर दीजिए। ऐसे ही जो भी ग्राहक महेश के पास आता है उसे महेश के खेत के चीकू बहुत ही पसंद आते हैं। उसके चीकू हाथों हाथ बिक जाते थे, जिस वजह से उसकी कमाई भी ठीक ठाक हो जाती है। वो अपनी कमाई से बहुत संतुष्ट था। उसके पास जब भी कोई जरूरतमंद आता तो वो हमेशा सबकी मदद किया करता था। अगर उसके पास सिर्फ एक रोटी होती तो उसमें से भी आधी रोटी किसी भूखे को दे दिया करता। वो खुद भले ही भूखा रहे, लेकिन अपने सामने वाले भूखे इंसान को वो हमेशा अपने हिस्से में से खाना देता था।
आज तो काम करते करते पता ही नहीं चला कब दोपहर के तीन बज गए। बहुत भूख लगी है। देखता हूँ आज रजनी ने मुझे खाने में क्या बना कर दिया है।
महेश खाने का डब्बा खोलकर देखता है तो उसके अंदर रोटी, आलू की सब्जी और चावल की खीर होती है। महेश को चावल की खीर बहुत पसंद थी। जब वो खाने के डब्बे में चावल की खीर देखता है तो बहुत खुश हो जाता है।
अरे वाह, आज तो रजनी ने मेरी पसंदीदा चावल की खीर और आलू की सब्जी बनाकर दी है। आज तो खाना खाने का मजा ही आ जाएगा।
महेश जैसे ही खाने का पहला निवाला तोड़ता है, वैसे ही एक बूढ़े बाबा महेश के पास आते हैं। उनके कपड़े बहुत ज्यादा मैले और फटे पुराने थे। उन्हें देखकर ऐसा लग रहा था कि उन्होंने कई दिनों से ठीक से कुछ खाया नहीं है।
क्या बात है बाबा, आप इस तरह यहाँ क्यों रुक गए? क्या आपको मेरी कोई मदद चाहिए? बेटा, मैंने कई दिनों से कुछ नहीं खाया। कहीं से एक आधी रोटी मिल जाती है तो उसे खाकर ही सो जाता हूँ, लेकिन कल से तो मुझे एक भी रोटी नसीब नहीं हुई। तुम्हें खाना खाते हुए देखा तो मेरा मन भी इस खाने को खाने का कर गया। तो बैठिए ना बाबा, आप मेरे साथ बैठकर खाना खाइए। आज तो मेरी पत्नी ने खास चावल की खीर भी बनाई है, आप खाएंगे तो आपको बहुत पसंद आएगी।
महेश अपना सारा खाना उस बूढ़े आदमी को दे देता है। वो बूढ़ा आदमी उस खाने को खाकर बहुत ही खुश होता है।
तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद बेटा, आज तुम्हारी वजह से मैंने इतने समय बाद पेट भर खाना खाया है। भगवान तुम्हारा भला करे। धन्यवाद काका। बेटा, आज के समय में तुम जैसे नेक दिल इंसान बहुत कम देखने को मिलते हैं। देखना, एक दिन भगवान तुम्हें तुम्हारी नेक दिली का इनाम जरूर देगा।
महेश को आशीर्वाद देकर वो बूढ़ा आदमी वहां से चला जाता है। उसके परिवार में सब कुछ ठीक चल रहा था। तभी एक दिन उसकी पत्नी अचानक बेहोश हो जाती है। महेश तुरंत ही उसे अस्पताल लेकर जाता है।
डॉक्टर साहब, मेरी पत्नी को क्या हो गया? वो जल्दी ही ठीक तो हो जाएगी ना? देखिए, आपकी पत्नी को एक गंभीर बीमारी हो गई है। अगर हमने समय रहते इनका इलाज नहीं किया तो इनकी जान भी जा सकती है। हमें जल्द से जल्द इनका ऑपरेशन करना होगा। आप कल तक हॉस्पिटल में पांच लाख रुपए जमा करवा दीजिए। प, प, पांच लाख? इतने कम समय में मैं इतना सारा पैसा कहां से लेकर आऊंगा? हे भगवान, ये तूने कैसी परेशानी में डाल दिया मुझे।
अपनी पत्नी के इलाज के लिए महेश अपने खेत को गिरवी रखने के लिए सेठ जी के पास जाता है, लेकिन सेठ जी खेत गिरवी रखने पर उसे इतने पैसे नहीं देते, जिस वजह से उसे अपना खेत सेठ जी के पास बेचना पड़ता है। वो उन पैसों से अपनी पत्नी का इलाज करवाता है और कुछ दिन बाद उसे घर वापस ले आता है।
मेरी वजह से आपको अपना खेत बेचना पड़ा। अब आप कहाँ पर खेती करोगे और कैसे पैसे कमाओगे? मेरी वजह से सब कुछ खराब हो गया।
तुम ये सब बातें मत सोचो रजनी, वो खेत तुमसे ज़्यादा ज़रूरी नहीं था। भगवान का लाख लाख शुक्र है कि तुम ठीक हो गई हो। मेरे लिए तुम सबसे ज़्यादा मायने रखती हो। पैसे तो मैं कोई और काम करके भी कमा लूँगा।
कुछ दिनों बाद रजनी बिल्कुल ठीक हो जाती है और महेश इधर-उधर काम की तलाश में निकल जाता है, लेकिन उसे कहीं भी काम नहीं मिलता, जिस वजह से वो बहुत परेशान हो जाता है। क्या आपको कोई काम मिला? घर में अब बस कुछ ही दिन का राशन बचा है। कुछ दिन बाद हमारे पास खाने के लिए सादे भात भी नहीं बचेंगे।
मैं कोशिश तो कर रहा हूँ रजनी, लेकिन कहीं भी कोई काम ही नहीं मिल रहा। समझ नहीं आ रहा कि आखिर मैं क्या करूँ।
अगले दिन महेश फिर से काम ढूँढने जाता है तो उसे एक जगह खेतों की देखभाल करने का काम मिल जाता है। वो खूब मन लगाकर अपना काम करता है। एक दिन वो अपना काम पूरा करके दोपहर का खाना खाने के लिए पेड़ के नीचे जाकर बैठता है। तभी उसे एक चिड़िया की जोर जोर से चहचहाने की आवाज़ आती है।
यह आवाज़ तो यहीं कहीं से आ रही है, लेकिन इस आवाज़ को सुनकर ऐसा लग रहा है जैसे ये चिड़िया किसी गहरे दर्द में हो। कहीं बेचारी चिड़िया को कोई चोट तो नहीं लग गई?
महेश अपना खाना छोड़कर उस चिड़िया को इधर उधर ढूँढने लगता है। तभी उसे झाड़ियों के पीछे एक चिड़िया घायल हालत में मिलती है। वो उस चिड़िया को देखते ही तुरंत उसे वहाँ से उठा लेता है।
अरे अरे प्यारी चिड़िया, तुम्हारे पंजे में तो गहरी चोट लगी है। इस पर तो मुझे दवाई लगानी होगी, लेकिन यहाँ पर तो मेरे पास कोई दवाई भी नहीं है। एक काम करता हूँ, मैं तुम्हें अपने साथ घर ले चलता हूँ। वैसे भी मेरा आज का काम तो पूरा हो ही गया।
महेश उस घायल चिड़िया को अपने घर ले आता है और अपनी पत्नी को उस चिड़िया के बारे में बताता है। अरे अरे, इसके पंजे में तो बहुत गहरी चोट लगी है। आप इसे संभालिए, मैं इसके लिए हल्दी का लेप बनाकर लाती हूँ। रजनी रसोई में जाकर उस चिड़िया के लिए हल्दी का लेप बनाकर लाती है और अच्छी तरह उस चिड़िया के पंजों पर लगा देती है। प्यारी चिड़िया, तुम परेशान मत हो, मैं तुम्हारी चोट पर हल्दी का लेप लगा देती हूँ। अब तुम जल्दी ही बिल्कुल ठीक हो जाओगी। रजनी एक छोटी सी टोकरी में चद्दर का थोड़ा सा कपड़ा काटकर उसे उस टोकरी में बिछा देती है और उस चिड़िया को उस टोकरी में लिटा देती है। वो उस चिड़िया का बहुत ध्यान रखती है और उसे खाने के लिए दाना भी देती है। कुछ दिनों में वो चिड़िया बिल्कुल ठीक हो गई। तभी रजनी ने महेश से कहा, सुनिए जी, अब ये चिड़िया बिल्कुल ठीक हो गई है, इसलिए अब हमें इसे खुले आसमान में उड़ा देना चाहिए। ये ज़्यादा दिन तक घर में बंद रहेगी तो परेशान हो जाएगी। तुम क्या मुझसे परेशान हो गई हो जब मुझे अपने घर से भेजना चाहती हो? अरे, ये भला किसकी आवाज़ है?
इधर देखो, मैं बोल रही हूँ। रजनी और महेश दोनों उस चिड़िया की तरफ देखते हैं। तभी वो चिड़िया एक परी बन जाती है। दोनों पति पत्नी ये सब देखकर बुरी तरह डर जाते हैं। अरे अरे, तुम दोनों घबराओ मत, मैं एक परी हूँ। मैं यहाँ पर तुम्हें तुम्हारी इच्छाओं का फल देने आई हूँ। मैं हमेशा परिलोक से अच्छे और सच्चे लोगों को देखा करती थी। मैं हमेशा देखती थी कि तुम दोनों पति पत्नी हमेशा जरूरतमंद लोगों की मदद करते हो, इसलिए मैंने तुम्हारी परीक्षा लेने के लिए एक घायल चिड़िया का रूप लिया और तुम उस परीक्षा में सफल हुए। इसलिए मैं तुम्हें ये जादुई चीकू के बीज देना चाहती हूँ। तुम इन बीजों को अपने आंगन में बोना, इससे तुम्हें बहुत सारे चीकू मिलेंगे और इन बीजों से उगने वाला जादुई चीकू का पेड़ तुम्हारी हर मुसीबत को हल करेगा। उन्हें जादुई चीकू के बीज देकर वो परी वहां से गायब हो जाती है। रजनी तुरंत ही उन बीजों को अपने आंगन में बो देती है। सुबह उठकर जब वो पति पत्नी अपने आंगन में जाकर देखते हैं तो उनके आंगन में एक बहुत बड़ा चीकू का पेड़ उगा होता है। अरे वाह, हमारे आंगन में तो सचमुच एक चीकू का पेड़ उग गया।
और क्या रजनी, क्या तुम्हें नहीं लगा था कि यहाँ पर जादुई चीकू का पेड़ उगेगा? हमारी रानी परी ने तुमसे खुश होकर तुम्हें मुझे दिया है। तुम्हारी जो भी इच्छा हो वो मुझसे मांग सकती हो। जादुई चीकू के पेड़, मेरी तुमसे बस एक इच्छा है कि पहले मैं जिस तरह से अपने खेत के ताजे और मीठे चीकू बेचा करता था, वैसे ही मैं फिर से बाजार में अपने खेत के चीकू बेच पाऊं। मेरा खेत जमींदार जी के पास है। क्या तुम मुझे मेरा खेत वापस दिलाने में मेरी मदद कर सकते हो? क्यों नहीं महेश, मैं तुम्हारा खेत तुम्हें वापस दिलवा दूंगा। साथ ही मैं तुम्हारे खेत को भी जादुई चीकुओं से भर दूंगा। फिर तुम्हारे खेत में कभी भी चीकू की फसल खत्म नहीं होगी। तुम जितने मर्जी चीकू तोड़ोगे वो उसी वक्त तुम्हारे खेत में उग जाएंगे।
जादुई चीकू की पेड़ की मदद से महेश को उसका खेत वापस मिल जाता है। अब वो फिर से बाजार में अपने खेत के ताजे और मीठे चीकू बेचने लगता है। साथ ही जादुई चीकू का पेड़ उनके लिए एक नया घर भी बनाता है। जादुई चीकू के पेड़ की मदद से महेश गरीब लोगों के लिए एक बड़ा सा अस्पताल भी बनवाता है, जहां मुफ्त में गरीब लोगों का इलाज हो सके। महेश अपने आगे की जिंदगी भी बड़े ही नेकी से जीता है और अपनी पत्नी के साथ खुशी-खुशी अपना जीवन व्यतीत करता है।